नमस्कार दोस्तों, आज है 20 नवंबर और 20 नवंबर को एक बार फिर से मैं अपने चैनल पे Ruchi Soya इंडस्ट्री का एक अपडेट आपके साथ शेयर करूंगा। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स हुई हैं Ruchi Soya इंडस्ट्री में और सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि इसकी जो TRADING है वो अभी नहीं हो रही है, ना एन एस सी पे ना बी एस सी पे, दोनों में से किसी भी एक्सचेंजेस पे इसकी TRADING नहीं हो रही है। ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है और इसके वजह से काफ़ी लोग परेशान हैं कि शायद ये शेयर्स DELIST हो गया क्या, क्योंकि डीमेट अकाउंट में भी ये शेयर्स नहीं दिख रहे हैं बहुत सारे लोगों के। तो क्या है पूरी बात, आ, इस वीडियो पे पूरा कवर करेंगे और इसमें मैं एक फ़ोन कॉल्स भी आपके साथ शेयर करूंगा जो मैंने एक्चुअली में Ruchi Soya इंडस्ट्री के डिपार्टमेंट में फ़ोन करके इसे जानने की कोशिश की कि क्या हो रहा है, क्या बातें हैं जिसके वजह से TRADING नहीं हो रही है, क्या होगा रिडक्शन, कितने मिलेंगे शेयर्स, कितने क्वांटिटीज़ के, क्या होगा प्राइस, सारी चीज़ें उनसे बातें हुई। मैं वो वीडियो कॉल ही आपके साथ शेयर करूंगा बिकॉज़ मैं उनका बात अभी मैं अपने शब्दों में रखूंगा तो हो सके आपको उतना बिलीव नहीं होगा जितना मैं उनसे डायरेक्टली बात किया वो आ, मैं आपके साथ शेयर करूंगा। मैंने एक शेयर होल्डर्स के जैसा ही उनसे बात की एक नॉर्मल लैंग्वेज पे, तो उन्होंने क्या रिप्लाई दिया वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। साथ ही आ, आप सभी शेयर होल्डर्स को एक मैसेज आया होगा, एक मेल आया होगा, उस मेल पे वोटिंग के लिए आ, कुछ बातें, कुछ शर्तें लिखी गई थी, आ, तो वो क्या है उसके बारे में भी चर्चा करेंगे और सारी चीज़ें देखेंगे। सबसे पहला चीज़, क्या Ruchi Soya इंडस्ट्री DELIST हो चुका है? तो मेरा आंसर रहेगा no, Ruchi Soya इंडस्ट्री DELIST नहीं हुआ। इसके लिए आप बिल्कुल भी टेंशन ना लें कि Ruchi Soya इंडस्ट्री शायद DELIST हो चुका, नहीं। Ruchi Soya इंडस्ट्री पे डाइल्यूशन हो रहा, उस डाइल्यूशन का ही ये पूरा का पूरा प्रोसेस है जो इसका TRADING अभी बंद है। ठीक है, पिछले पंद्रह दिनों का ये कोर्ट के तरफ से ही स्टेटमेंट है कि इस पे TRADING नहीं होनी चाहिए, इसी वजह से दोनों में से किसी एक्सचेंजेस पे TRADING नहीं हो रही थी। इसके लिए बिल्कुल भी टेंशन ना लें कि Ruchi Soya इंडस्ट्री DELIST हो गई है, शायद हमारा सारा का सारा स्टॉक ख़त्म हो गया। ये नहीं है, DELIST नहीं हुआ, ये फिर से लिस्ट होगी और ये लिस्टिंग की डेट आई थिंक तेरह तारीख, तेरह दिसंबर को जो आ, इनका एजीएम है, एनुअल जनरल मीटिंग, या तो उस दिन या उसके बाद इस पे TRADING START हो जाए आ, या फिर इससे पहले ही हो जाए, बट तेरह दिसंबर के आसपास में इसकी TRADING फिर से चालू हो जाएगी। बट TRADING के दिन इसका प्राइस क्या रहेगा, थ्री रुपीज़ थर्टी फाइव पैसा या फिर इससे ज़्यादा या फिर बहुत ज़्यादा, ये क्लियर नहीं है। तो चलिए चलते हैं, सबसे पहले उस मेल को देखते हैं जिस मेल को लगभग सभी शेयर होल्डर्स को भेजा गया है।
देखिए ये मेल लगभग सभी स्टॉक होल्डर्स पे आया होगा, सभी स्टॉक होल्डर्स जितने भी Ruchi Soya इंडस्ट्री के सबों के पास। एक्चुअली मेरे पास ये नहीं था, ये मुझे एक व्यूअर्स ने मुझे सेंड किया और मैंने इसे पढ़ने की कोशिश की, समझने की कोशिश की। 33 annual general meeting AGM Ruchi soya industry का, और इस पर बहुत सारी चीज़ें दी हुई हैं। देखिए Ruchi Soya इंडस्ट्री का पूरा एड्रेस दिया हुआ है और यहाँ पे इनवाइट किया जा रहा है कि 33 एनुअल जनरल मीटिंग जो कि Ruchi Soya इंडस्ट्री का schedule on Friday held on Friday December thirteen, तेरह तारीख को ये रखा गया है और क्या है, कौन से जगह पे है, ये पूरी डिटेल्स यहाँ पे दिए हुए हैं। साथ ही देखिए नोटिस ऑफ थर्टी थ्री AGM और अटेंडेंट स्लिप और एनुअल रिपोर्ट अट्ठारह उन्नीस, सारी चीज़ें यहाँ पे दी गई है। आप डायरेक्टली इसे क्लिक कीजिएगा, ये पेजेस डाउनलोड हो जाएंगे। उसके बाद रिपोर्ट के साथ साथ ई वोटिंग का एक प्रोसेस है, इस वोटिंग को रखा गया है। ये आप डायरेक्टली यहाँ पे इस लिंक से क्लिक करके वोटिंग कर सकते हैं। वोटिंग करने का क्या मकसद है ये पूरी डिटेल्स वहाँ पे आपको मिल जाएगा इस नोटिस पे, और इस नोटिस को आप पूरी तरीके से पढ़िएगा। लगभग 209 पेज का है। इस पेज को डाउनलोड करने के बाद आप पढ़ने के बाद इसे वोटिंग भी कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले आ, मैं आपके साथ वो आ, फ़ोन कॉल शेयर करता हूँ जिस पे मैंने उनसे बात की और वहाँ पे क्या रिस्पांस मिला वो चीज़ आपके साथ शेयर करता हूँ। तब आपके सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। उसके बाद में फर्दर इसी वीडियो पे कंटिन्यू रहिएगा, मैं आपके साथ और भी कुछ बातें करूँगा और कुछ चीज़ें शेयर करूँगा। तो चलिए आप देखिए, सबसे पहले फ़ोन कॉल को सुनिए, उसके बाद मैं आपसे बात करता हूँ।
सर एक्चुअली मैं मुझे आपका नंबर मिला डेस्क से। एक्चुअली मैं शेयर होल्डर्स हूँ Ruchi Soya इंडस्ट्री का।
हाँ हाँ। हाँ हाँ।
तो सर TRADING नहीं हो रही एनएससी बीएसई दोनों एक्सचेंजेस पे तो क्या मतलब पता नहीं चल रहा है।
अभी TRADING सस्पेंड कर रखी है कोर्ट ने दस बारह दिन लगेंगे अभी।
तो सर ये मतलब किस रिगार्डिंग पे मतलब सस्पेंड हुआ?
अभी शेयर शेयर रिड्यूस हो रहे हैं अभी सौ के बदले में एक शेयर मिलेगा आपको।
अच्छा सौ के बदले में एक शेयर मिलेगा। और मेरे तो सर मतलब जैसे कि हंड्रेड शेयर मैंने तीन रुपये के भाव से खरीदा तो मेरा थ्री हंड्रेड का प्राइस हो रहा तो
हाँ। भाव तो भैया जब वापस वापस TRADING चालू हुई तो मालूम चलेगा भाव तो क्या रहेगा। लेकिन सौ के बदले में आपको अगर सौ के बदले में एक शेयर मिलेगा आपको।
एक और बाकी प्राइस का कोई मतलब ये नहीं है कि कितने पे
प्राइस का तो नहीं प्राइस तो जब TRADING चालू होगी तो मालूम चलेगा प्राइस क्या होगी।
तो मतलब कुल मिला के लॉसेस हो सकते हैं ऐसा मैं हम लोग मान सकते हैं।
अभी तो क्या मालूम भैया लॉस होगा या प्रॉफिट होगा मालूम नहीं है।
बात तो सही है लेकिन अब सौ शेयर्स के एक ही शेयर मिलेंगे तो आ, ये तो
हाँ।
तो ये क्या मतलब फे हाँ समझ रहा हूँ।
ये कोर्ट के ऑर्डर से है।
फेस वैल्यू रिडक्शन की वजह से हो रहा ना क्या हो रहा?
हम्म। नहीं कैपिटल कैपिटल रिडक्शन हो रहा है।
अच्छा कैपिटल रिडक्शन हो रहा और इसी के रिगार्डिंग मतलब ये सौ शेयर के एक शेयर इस शेयर होल्डर्स को दिए जा रहे हैं।
हम्म। हाँ। बिल्कुल बिल्कुल।
और सर ये जो मैसेज आया था मेल आया था कि ई वोटिंग वगैरह करना है तेरह दिसंबर को एजीएम है तो ये क्या तो ये क्या प्रोसेस है?
हाँ हाँ। नहीं तेरा जो एजीएम है तो आप आपको नेट के थ्रू वोटिंग करनी है। या तो आप मीटिंग में आओ वहाँ वोट डाल दो अपना आके।
तो ई अच्छा अच्छा।
आना चाहो तो और वोट करना चाहो तो है नहीं चाहो कोई बात नहीं।
तो ये किस किस रिगार्डिंग ई वोटिंग है? मतलब किस
वो उसके अंदर लिखा है सब।
सर नहीं समझ में
एक बुक साथ बुक बुक साथ लगा रखी है।
मतलब
अकाउंट से अप्रूव करने के लिए और सब करने के लिए है वो।
अच्छा अच्छा। मतलब जिस अकाउंट पे ये शेयर्स जाएँगे जो ट्रांसफ़र होगा डिविडेंड वगैरह जो भी आएगा वो उस चीज़ के लिए।
हाँ। हाँ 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 उस केस के लिए।
और ये सौ शेयर्स के बदले एक ही शेयर मिलेगा बट प्राइस फिक्स नहीं है वो TRADING के दिन ही पता चलेगा।
हाँ उस दिन मालूम चलेगा।
और ये कहीं से भी कोई डिस्क्लोजर नहीं है।
नहीं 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 कहीं कोई नहीं।
चलिए सर थैंक यू बहुत बहुत धन्यवाद आपसे बात करके बहुत अच्छा लगा।
ओके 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 साहब thank you okay.
Thank you.
तो जैसा कि आपने फ़ोन कॉल पे सुना होगा सारी चीज़ें, वो मैं एक एक करके आपके साथ फिर से डिस्कस भी करूँगा। उससे पहले देखिए 9 नवंबर को आ, इसमें बोर्ड मीटिंग हुई थी और फाइनेंशियल रिजल्ट जो आया था अनऑडिटेड वो मैंने आपके साथ शेयर किया था। और इनका जो एजीएम होने वाला है एनुअल जनरल मीटिंग वो किस डेट को है तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि तेरह तारीख को तेरह नवंबर दिसंबर को यहाँ पे एजीएम होने वाला है RUCHI SOYA इंडस्ट्री का। और किस व्यू पे वो, वो ये एजीएम हो रहा तो आप देख सकते हैं resolution plan suspension due to reduction and consolidation of a share. ठीक है तो ये पूरी की पूरी जो मीटिंग रखी गई है इसी के वजह से suspension due reduction and consolidation of a shares. तो ये तेरह तारीख को पूरी मीटिंग होगी और साथ ही वोटिंग का भी प्रोसेस है तो उस वोटिंग को भी देखिए। फ़ोन कॉल्स में तो आपने सुन ही लिया होगा सारी चीज़ें। तो तो जैसा कि आपने सुना होगा कि उनसे जब बातें हुई हमारी तो उन्होंने क्लियरली इस चीज़ को मेंशन किया है। मैंने उनसे डायरेक्टली पूछा, मैं एक शेयर होल्डर्स हूँ तो एक्चुअली में TRADING नहीं हो रहा, तो इसकी वजह बताई गई कि एक हफ्ते के बाद इसमें TRADING START हो जाएगा। तो आज बीस नवंबर है और सत्ताईस तक उन्होंने डेट दिया, बट मुझे ऐसा नहीं लगता आ, ये तीन दिसंबर के बाद ही प्रोसेस START होगी जो भी TRADING की। तो TRADING होगा, इस चीज़ को आप पूरी तरीके से जान लें। इसके पीछे बिल्कुल भी परेशान ना हो कि शेयर्स DELIST हो चुका है क्या। लेकिन सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो है वो हंड्रेड इज टू वन का जो मैंने पिछले वीडियो पे भी कहा था और सोलह तारीख से पहले मैंने बारह तारीख या तेरह तारीख को ही वीडियो अपलोड किया था जिस पे कहा था कि सोलह नवंबर से पहले इन सभी चीज़ों को समझ ले, नहीं तो बहुत बड़ा लॉस हो सकता है। तो हंड्रेड इज टू वन का जो बात इन्होंने कही कि अगर आपके पास एक सौ शेयर हैं तो आपको एक ही शेयर मिलेगा, ये जेन्युइनली रिडक्शन में होता है, बट ये एक अलग केस है, ये इंसॉल्वेंसी से पास हुई कंपनी का रिडक्शन हो रहा। तो यहाँ पे जो प्राइस है उस प्राइस को एडजस्ट नहीं किया जा रहा। कैसे, मैं एक चीज़ बताता हूँ। जैसे आपने तीन रुपये के भाव से एक सौ शेयर्स ख़रीदे हैं तो आपका प्राइस हो रहा है तीन सौ रुपीज़। तो जब ये शेयर्स की क्वांटिटी वन हो रही है तो ये थ्री हंड्रेड पर शेयर्स होना चाहिए, तो आपका जो कैपिटल है वो कैपिटल सेम रह जाएगा, इससे आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन इस प्रोसेस पे प्राइस नहीं बताया जा रहा, जो कि मैंने उनसे डायरेक्टली पूछा था कि क्या प्राइस है सेम रहेगा या फिर प्राइस में बढ़ोतरी होगी, तो उन्होंने कुछ भी कहा नहीं। ये तो उसी दिन पता चलेगा जिस दिन इसका TRADING START होगा। तो ये एक बहुत ही प्रॉब्लम हो सकती है, दिक्कतें हो सकती है, क्योंकि इस पे प्राइस का मेंशन नहीं है कहीं पे भी कि ये जिस दिन TRADING START करेगा उस दिन 300 से START करेगा, चाहे जो भी हो। एक चीज़ मैं और दिखाना चाहूँगा, और वीडियो पे बने रहें। देखिए, जैसे मैंने इस शेयर को बीएसई पे आ, सर्च करने की कोशिश की, इससे पहले मैं एनएसई पे आपको दिखा रहा था three point three two rupees का, हाँ three point three two rupees का। यहाँ पे जैसे ही मैंने बीएसई पे सर्च किया कि Ruchi Soya share share price in BSE, तो देखिए three thirty thirty two rupees का एक शेयर दिख रहा। बट ये मिस्टेक ही है और ये मिस्टेक ही होना चाहिए, because TRADING तो तब तक बंद हो चुकी थी। आ, जिस दिन से TRADING बंद है RUCHI SOYA का, उसी दिन से ये आपको नज़र आता होगा। मैंने भी इस, इस पे वीडियो कवर किया था, तो वीडियो कवर करने का मकसद ये नहीं था कि मैं आपको बाइंग करने के लिए कह रहा हूँ या फिर सेल करने के लिए। मैंने आपको आ, ये अचानक से अगर कोई दिखता तो आपको हो सकता समझने में दिक्कत हो, तो ये हो सकता मिस्टेक हो या फिर आ, ये तो TRADING जिस दिन START होगी उसी दिन क्लियर होगा, ठीक है ना। तो इस पर कोई भी बातचीत करना बेवकूफ़ी होगी। बट अगर ऐसा होता कि 332 पे आ, कंपनी इसे आ, इसकी TRADING START करती और हंड्रेड इस टू वन का डाइल्यूशन जो हो रहा है वो तो क्लियर है। वो कंपनी का अधिकारी जब कह रहा उनके पास इस चीज़ की खबर है कि आपके 100 शेयर एक, एक, एक क्वांटिटी पे बदल जाएँगे, ये तो कंफर्म है। आपके हंड्रेड शेयर वन पे कन्वर्ट होगा, आपके थाउजेंड शेयर्स आपके अकाउंट में सिर्फ 10 ही शेयर्स दिखेंगे, लेकिन प्राइस फिक्स नहीं है। ये काफ़ी बड़ी प्रॉब्लम की बात है और होप कि प्राइस भी एडजस्ट किया जाए शेयर की क्वांटिटी को रिड्यूस करके, ताकि जो आपका इन्वेस्टमेंट है वो कम न लगे। तो आशा करता हूँ कि वीडियो पे मैंने बहुत सारी चीज़ें कोशिश की है समझाने की, क्योंकि इससे ज़्यादा किसी भी जगह पे आपको कोई भी अपडेट नहीं मिलने वाला है, क्योंकि ना कोई वेबसाइट पे ये डेटा अवेलेबल है और ना कहीं से आपको कोई ये क्लियर कर देगा कि प्राइस वही रहेगा, कोई भी नहीं कर सकता। ये एक स्पेशल केस हो रहा क्योंकि इंसॉल्वेंसी से गुजरी है Ruchi Soya इंडस्ट्री और उसके बाद इनका रिडक्शन हो रहा, तो ये नया चीज़ हो रहा। इसे देखना इम्पोर्टेंट होगा कि क्या होता है। तब तक बहुत सारे इन्वेस्टर्स का हो सकता नुकसान हो जाए, ऐसा मैं नहीं चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ कि आपको नुकसान ना हो, आपने जो पैसा लगाया एटलीस्ट वो पैसा नज़र आना चाहिए। बाकी फर्दर कंपनी का क्या होगा ये तो टाइम will tell, समय सब कुछ बताएगा। लेकिन अभी जो प्रॉब्लम चल रही है इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन एक ही है और वो है आपको वेट एंड वॉच। आपको वेट करना ही होगा, कोई उपाय नहीं है। जिस दिन TRADING START होगी उस दिन ही प्राइस देखने को मिलेगा। लेकिन ये कंफर्म है कि हंड्रेड इस टू वन का जो डाइल्यूशन है वो हो रहा। तो इस वीडियो पे मैं इतना ही आपके साथ। तो और एक चीज़ मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि यहाँ पे देखिए जो फ़ोन नंबर है जिस पे मैंने फ़ोन किया था वो यही नंबर्स है, बट इन नंबर्स में आप फ़ोन कीजिएगा तो आपकी बातें होंगी जिनसे वो इन सभी चीज़ों को क्लियर नहीं करेगा, क्योंकि इन्हें ये डेस्क का नंबर है। यहाँ से कॉल हो सकता है आपको ट्रांसफ़र कर दिया जाए और उन अधिकारी के पास ट्रांसफ़र किया जाएगा जो इस रिडक्शन का पूरे पूरे प्रोसेस को जानती है, जिनसे हमारी बात हुई। यहाँ पे मैंने तीन से चार बार फ़ोन किया, बट हम, हमें टाइम दिया गया, लास्टली हमारा नंबर लिया गया और वहीं से हमें कॉल बैक किया गया। और जिन, जिस अधिकारी से बात हुई उन्हें सारी चीज़ें इसके बारे में पता था, जैसा कि आपने फ़ोन कॉल पे सुना होगा। तो आप भी बात कर सकते हैं, बट आपको थोड़ा सा पेशेंस रखना होगा, तभी बातें होंगी। आपका भी अगर कोई क्वेश्चन है तो आप इस नंबर पे फ़ोन करके क्लियर कर सकते हैं, क्योंकि हो सकता है आपके मन में और भी बहुत सारे डाउट्स होंगे जो मैंने उनसे नहीं पूछा होगा, तो आप डायरेक्टली उनसे पूछिए और जैसा आपको रिस्पॉन्स आता है हमारे कमेंट सेक्शन में आके ज़रूर एक बार कमेंट करके बताइएगा। तो यही था Ruchi Soya इंडस्ट्री पे। अगर वीडियो अच्छा लगे तो एक बार ज़रूर लाइक कीजिएगा, क्योंकि आपका एक लाइक हमें अच्छे काम करने के लिए मोटिवेट करता है। और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करके जाएं और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप तक नोटिफिकेशन मिल जाए और आपको हमारा एक भी वीडियो मिस ना हो। तो चलिए Ruchi Soya शेयर होल्डर्स के लिए आ, मैं आ, यही कहूँगा कि वेट कीजिए, वेट एंड वॉच देखिए। होप सारा अच्छा होना चाहिए और हो, मैं यही आशा करता हूँ, हमारे चैनल भी यही आशा करता है। इसके लिए रिगार्डिंग अगर फर्दर कुछ भी और भी चीज़ें होंगी, क्योंकि देखिए ये ई वोटिंग का प्रोसेस अभी भी मुझे पता नहीं एक्चुअली में क्यों किया जा रहा। तो ई वोटिंग का अगर किसी को कोई डिटेल्स पता हो और ये वोटिंग किस वजह से हो रही है ये पता चल जाए तो हो सकता है इसके थ्रू से हम लोग और भी कुछ कर सकते हैं। जैसा कि हम लोग आलोक इंडस्ट्री के केस में देखा जीओसी फॉर्म को फिलअप करके आ, बहुत सारे माइनॉरिटी शेयर होल्डर्स ने इस डीलिस्टिंग प्रोसेस को रोक लिया। तो होप ये अभी तक क्लियर नहीं हुआ। अगर क्लियरेंस होती है तो मैं इस पर भी एक वीडियो बना के आप तक प्रेजेंट करूँगा। तब तक के लिए till then bye, thank you, thank you very much.